आप देख रहे हैं Global India TV. नमस्कार, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Global India TV. आइए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। महू जनपद पंचायत के मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र वाली ग्राम पंचायत केशरबर्डी में पंचायत बनने के बाद से अभी तक कांग्रेस का ही सरपंच रहा, लेकिन इस बार भाजपा की युवा नेत्री फरहाना बी पति मुशर्रफ पटेल ने कमाल कर दिया। कांग्रेस की गढ़ कही जाने वाली ग्राम पंचायत केशरबर्डी में भाजपा की एक तरफा जीत कर ग्राम पंचायत केशरबर्डी में कमल के फूल को खिलाया। महू जनपद की ग्राम पंचायत केशरबर्डी से प्रचंड बहुमत से नवनिर्वाचित युवा, मृदुभाषी, मिलनसार, शिक्षित एवं युवा और बुजुर्गों की चहेती लोकप्रिय सरपंच फरहाना बी पति मुशर्रफ पटेल अपनी ऐतिहासिक जीत पर ग्रामवासियों और समर्थकों द्वारा निकाले गए विजय जुलूस में अपार जनसमूह के साथ पूरे ग्राम केशरबर्डी में घर घर जाकर लोगों के चरण स्पर्श कर क्षेत्र के प्रत्येक मतदाताओं का दिल से आभार प्रकट किया। इस अवसर पर सरपंच पति मुशर्रफ पटेल ने अपनी ऐतिहासिक जीत पर कुछ भावुक भी नजर आए। हमसे बात करते हुए नवनिर्वाचित सरपंच प्रतिनिधि मुशर्रफ पटेल ने बताया कि इतनी विशाल जीत की तो हमें उम्मीद नहीं थी। मेरे साथ जुड़े हुए युवा आशीर्वाददाताओं ने यह कमाल कर दिखाया। अब मतदाताओं के विश्वास पर खरा उतरना है। गांव की मूलभूत आवश्यकताओं, नर्मदा जल, पानी की टंकी, drainage system, cement road, street light, गांव के मुख्य चौराहों पर सीसीटीवी कैमरे लगवाना और समस्त ग्रामवासियों के लिए पेयजल व्यवस्था की समुचित व्यवस्था करना मुख्य प्राथमिकता में रहेगी। Global India TV के लिए महू से श्याम खांडेकर की रिपोर्ट।
ने आपने ऐसा करा कि मतलब बारह दिन में चुनाव जीत के बता दिया।
देखिए, हमारी पंचायत में जो है बीस साल से जो उनका राज था तो काम कुछ भी नहीं हुआ, विकास कुछ नहीं हुआ। तो हमने विकास को ही मुद्दा बनाकर चुनाव को लड़ा था, चुनाव के लिए मेहनत करी हमने विकास के मुद्दे को लेकर लोगों को घर घर जाकर समझाया, उनकी समस्याएँ सुनी। तो सबसे बड़ी समस्या पानी की थी। तो हमने चुनाव वोटिंग होने से पहले ही हमने टैंकर चालू कर दिए थे, पानी की व्यवस्था गाँव में करवा दी थी, हमने मोटरें चलवा दी थी, जिससे लोगों को ये उम्मीद जगी कि ये लोग कुछ काम करेंगे। और सब युवाओं की टीम हमारे साथ थी, सबने बहुत दिन रात मेहनत की और उसकी मेहनत का नतीजा, मेहनत का फल हमको मिला। और अब हम जो है ये वादा करते हैं अपनी जनता से कि हम विकास के मुद्दे पर लड़े हैं और हम विकास ही करेंगे। सबसे पहले हम पानी की समस्याएं दूर करेंगे, फिर जो सड़कें हैं, नालियां हैं, सारे काम जितने भी गांव घर घर जाकर हम लोगों की समस्याएं सुनेंगे और जिसकी जो समस्या होगी उस समस्या पर हम पूरा काम करेंगे। हमारा ये लक्ष्य है कि जो काम इन्होंने 20 साल में नहीं किया, हम वो काम पाँच साल में करके दिखाएंगे और ऐसा काम करेंगे ताकि अगली बार हमें जो है वोट मांगने की ज़रूरत ना पड़े, मेहनत करने की ज़रूरत ना पड़े। लोग खुद आगे बढ़ चढ़ कर हमारा साथ देंगे, हमारा काम देखकर। तो बस, मेरा नाम मुशर्रफ खान मूसा करीम, सरपंच प्रतिनिधि मुशर्रफ खान मूसा करीम।
आपका नाम?